प्रियांका गांधी वाड़रा के बयान में नीच शफ़ पर मोधी ने खेला दलित कार्ड कहा मुझे चाहे दे दो गालियां लेकिन मेरी जाती को नहीं मोधी के पिछड़ा कार्ड पर भड़की मायवती वोट बटोरनी के लिए उत्रप्रदेश में घिनावनी राजमीती का लगाया आरोब नरेंद्र मोधी से पूची उनकी जाती बिसी सियाई ने राजस्थान क्रिकेट संग को किया सस्पेंड सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर नतीजों के एलान में अध्यक्ष चुने गए थे ललित मोधी पवार बोले बिसी सियाई का फैसला बेहग कड़ा और किजिन रिन मामले में बढ़ सकती है सल्मान खान की मुश्किल कोर्ट में तीन गवाहोने की पहचान एक गवाह का आरोब पांच लाक रुपे लेकर बयान बदलने की दी गई धमकी पुलिस ने शुरू की जाज नमस्कार आईवेंट सेवन की सभी दश्कों का स्वागत है आपके साथ मैं स्मिताश शर्मा हूँ आप देख रहे हैं मेरा वोट मेरी सरकार जिसमें आज हम टटोलेंगे आजमगर के सियासी नफस को क्यों आखिर आजमगर को बार बार करार दिया जा रहा है आतंका गड़ जानने की कोशिश कर रहे हैं वहां मौझूद मेरे सयोगी भुपेंदर चौबे जो अब बुलिटिन के इस आगे के सफर को बढ़ाएंगे आतंकियों के गड़ के नाम से जाना जाता है जी हां हम इस वक्त शिबली अकादमी में हैं यह वो जगह है जहां पर आप पढ़ाई लिखाई साहित्य के बारे में अने एक लोगों से चर्चा कर सकते हैं लेकिन आज जब हम यहां आते हैं चर्चा किसी और ही बाती होती है अमिद्शाह के बयान की, चचा होती है मुलाइम सिंग के बयान की या फिर आजम खान के बयान की इनी सब बयानों की राजनीती के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे अगले आदे घंटे में लेकिन सबसे पहले वार और पलटवार क्यों आ रहा है गुसा मायवती को नरेंदर मुदी पर देखते हैं मायवती और नरेंदर मुदी के बीच इस वार और पलटवार की अस्ती तकरार आप मेरी चापी पे गाली देने पर उपरें आपने ये कह दिया ये नीच की राज़ी निती है भागयो धनो मैं इस बात का तो इनकार नहीं कर सकता हूँ कि मैं नीची जाती में पैदा हुआ हूँ लेकिन मेरे भागयों बताये क्या नीची जाती में पैदा होना ये गुणा है क्या स्री नरेंदर मुदी को ये कहना है कि नीची राजनिती करने का मतलब किसी जाती विसेश से नहीं होता है नीची राजनिती करने का आर्थ घटिया किसम की राजनिती करने से होता है यदि ये पिछले वरग से तालुक रखते हैं तो इनको अपनी जाती बताने में तकलीफ क्यों हो रही है वो कि जाती से पिछले वरग में हैं वो नाई है या वो कुस्वा है या फिर वो पाल है तो यका यक ये दो हजार चौदर की चुनावी भिरंद जातियों की भिरंद कैसे हो गई अभी तक तो हम सिर्फ विकास की बात सुनते थे कहीं ऐसा तो नहीं उनकों लेकर अमिर्चा जी ने कर जो सर भाशा जो यहां पे दिया है आप उसको किस पकार से देखते हैं क्या इस जो आप कभी आपकार अपराधी से और एक ऐसा अपराधी जिसे सुप्रिम कोर्ट ने गुजरात में दाखले पर पावंदी लगा दी हो एक ऐसे अपराधी से किसी शरीफबाद की उम्मीद कर सकते हैं आप और उस अपराधी को संदक्शन दे रहा है अलेक्शन कमीशन मैं यही बात आप से पूछा था जो कि मैंजर ब्रामपूर में आपके पास आया था तब आप यह कह रहे थे कि देखिए चुनावायोग ने अमिच्छा को तो एक बकार से बरी कर दिया उनको छूट भी दे दी आपके खिलाफ लेकिन जो मसला था आपके और अमिच्छा के बीच एक तरिकी का डिस्टिंशन हुआ मेरे खिलाब कोई मसला ही नहीं है मैं एक शरीफ आदमी और अमिच्छा एक अपराधी लेकिन जब वो यह कहते हैं कि आजमगर नहीं आतंक गड़ है वो समाजवादी पार्टी के उपर परहार कर रहे हैं वो आजमगर के उपर परहार कर रहे हैं या अपनी वोट बैंक की इस्तिमाल कर रहे हैं मतलर कर आए कि तोयलेइट में मिठाई नहीं बेची जाएगी या ने की भाते जंता परणी आपके मताबक और अमिच्छा आपके मताबक क्या हुए हूए मैं तो आपीक बात कही नहीं ह्तो कि नहीं मैं एक बात कही कि अ एक अपराधी से कий अमीद करत अती उत्सा की बात है अती उत्सा में अपनी महबद के इजहार में हो सकता है जात्ती हो गई हो लेकिन इसमें और ये कहने में के एक ऐसा इतहासिक जिला असम्गर उसे आप अतंगर कह दें ये दूनों बाते इसमें अक्षार का उटसा नहीं था? क्या हो? वो भी तो कह सकते हैं कि मेरा उटसा था उटसा बड़ा भाच्छा पोटो लगाकर राम राज के लिए लोगों से वोट मांगना ये भी तो उटसा था तो यानि सर मुझे ये बताईए कि ये जो चुनाव है अब दो चड़नों के चुनाव बचे हैं क्या ये पूरा का पूरा उतर प्रदेश में खासता और पे सर चुनाव सिर्फ अब इनी सब इशूस पर लड़ा जा रहा है कि ये बताए अब तक शैथान ने चोला पहन रखा था नेकी का सेकुलरिज्म का अब शैथान नंगा होके साड़क पर आगया बस इतना साफ़क हुआ उस तक्मीकी खराबी के लिए आपसे माफी चाहूँगा जिससे कारण लिंक ये बीच में फेल हो गया था लेकिन हमारी चुनावी यात्रा आगे भी बरकरार है चुनावी यात्रा के दौरान इस परकार की गड़बड़िया इस परकार की खामिया होती रहती हैं कभी राजनेतिक दलों में तो कभी मीडिया के साथ आज हमने दिन भर आजमगड़ में बिताया अनेक लोगों से बातचीत की अनेक लोगों से यह यहां पर जानने का प्रयास किया कि जो बयान बाजी की राजनीती हो रही है वो आखिरकार क्यों हो रही है इसी शिबली अकादमी में आज सुबह मैं यहां के कुछ सीनियर जो रिसर्च फेलोज हैं उनसे चर्चा कर रहा था कि क्या वाकई मुस्लिम समाज अमिद शाह के इस बयान से एक जुट होकर क्या किसी एक दल के पीछे खड़ा हो सकता है क्या आपको नहीं लगता कि कहीं न कहीं आप भी पुलिटिकल पार्टी का जो ट्रैप है आप उसी में फल जाते हैं क्योंकि जब आप अमिद शाह की निंदा करते हैं तो एक उसका नतीज़ा निकलता है कि नहीं आप तो आप कॉंग्रिस से साथ हो जाएंगे और समाजवादी पाटे की साथ है और सभी दल यहीं नहीं चाहते हैं यह हमारी बतकिस्मती है इस मुल्क की बतकिस्मती है कि जब हम इनसाफ के बाद भी करते हैं तो इसको यह कहा जाता है कि हम ट्रैप में आ रहे हैं अब सोची आप खुद बताईए कि एक आदमी हमको मुल्दिम बता रहा है अब दूसरा आदमी कह रहा है कि यह मुल्दिम नहीं है तो यह उन दोनों का ट्रैप है या हम कहा जाएं किस दखा जाएं तो यह मजबूरियों के समझे की कोशिश कीजिए कि यहां के आदम गड़ के शिबली और आहूल को लोग भूल गए यहां के कैफी को भूल गए यहां के उन मजदूरों को भूल गए जो पृस्ति देश नहीं विदेश में जाके महनत से काम कर रहे हैं अपने घर चला रहे हैं उन सब को भूल के यह कहना कि साहब वो तीन चार बंबलास्ट हुए हैं और उसमें तीन चार नाम जो हैं वो आ गए हैं और सब जानते हैं मेरिया भी जानता इस बात को हर आदमी जानता है कि बटला हाउस से लेके जितने भी केसे हुए हैं उसमें अब तक कोई चीज साबित नहीं हो पाई है आप सब लोग आजमगड के यह वाँ हैं और आप सब लोग यहीं पे रहते हैं मुझे यह बताएं कि जो नद्वी साब जो बोल रहे हैं क्या यह सच नहीं है कि घूम फिरकर आजमगड में सिर्फ और सिर्फ धर्म की ही राजनीती होती रहती है इंफरस्रक्टर के इशूस पर बात नहीं करते हैं लोग जैसे नहीं नहीं कहा कि यहां इसकी पहचान तो बड़े-बड़े अनिक शक्सेतों से भी होती है सिर्फ और सिर्फ इसको धर्म की राजनीती से जोड़कर लोग क्यों देखते हैं क्या यह जनता का जिम्मा बनता है या निताओं का जिम्मा बनता है असनल में नेता करते हैं कि वो अपना उलू सीधा करने के लिए या अपना वोड बैंक बनाने के लिए अपने उफाद में मताविक काम करते हैं और हाला कि यहां की बहुत से खार्सावी खितमात है, हरалась की बील्योख में आप आप próciendo आम लेजी है की तुस्च मेंडाब लिजीए बॉलिवीड के में लेजी हर तरह की थारक पर कोई निरे अपता उसे य स्ट पक्रेजला गये का, और जुर। तो यह सिर्फ आपके मुताबी के चुनाव से जुड़ा हुआ है इतली हमें चुनाव से जुड़ा हुआ है और इसकी पीछे वो चाहते हैं कि एक हवबा बनाके हम अपनी स्टेट के से दिनकाले लेकि आदम खान की बीतों जब वो बोलते हैं कि नहीं देखे वो भी तो एक मैं प्रकार का धुबिक्रण है ना जब आजम खान साहब ये अबू आजमी साहब वोबी तो आपती चिनक भाषान करते हैं तो निंकी निंदा करने चाहिए कुए यह धर्मों को इन सब चीजों से जोड़ना क्या आपके मताबिक सई निया एक जहुरी मुल्क है और यहां स ना आजमगर में बिजली सड़कों का खसता हाल पीने के लिए खराब पानी और उसके बावजूद देखिए किस प्रकार की चुनावी भिड़न्त हो रही है यकिन मुद्धो पर हो रही है लेकिन चुनाव सिरु उतर पर देश में नहीं हो रहे हैं 64 सीतों पर हो रहे हैं कल प पर रमाकांत यादफ को जीत हासिल हुई थी 2009 में बीजेपी के टिकट पर लगभग 50,000 वोटों से जो हैं इस सीट पर वो काबिस वे थे अकबर एहमद डंपी बीस पी के खिलाफ हाले कि 2008 में जो बाइपोल्स वे थे उसमें अकबर एहमद डंपी को जीत हासिल ही थी यहां लगाता जो यह सीट फलक्चुएट जरूर होता रहा है 1996 में जहां सपा को जीत हासिल मिली 1998 में 38 वीसेदी वोट शेर के साथ बीएस पी की लेकिन जो जरूरी बात है कि यहां लगाता अगर आगर आप देखे 1999 से दरसल रमाकांत यादफ ही अलग-अलग टिकटों पर चुन आप जो यह रमाकांत यादफ को 2009 में जीत हासिल हुई यह मसलमन के तोर पर भी देखे जाते हैं इनके भाई उमाकांत भी बसपाव के नेता रह चुके हैं जिन्हें मायवती ने बाहर का दर्वाजा दिखा दिया था लेकिन एक ही शक्स किस तरीके से जो है अलग-अलग प फैक्टर शायद यही असलियत है आजमगर की धन्यवाद दिसमितार इस सारी जानकारे के लिए उत्ता एक ब्रेक का लेकिन ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे वो खबरें जो शायद नहीं नहीं चुनावी शोरूर के बीच दब जाती तो चलिए ब्रेक भी समाप्त और इसी के साथ हमारा ये चुनावी सफर भी आज के लिए समाप्त चलते चलते आपको उन चुनावी खबरों से रूब रूब करा दें जो कहीं न कहीं इस पूरी शोरूर के बीच दब सी जाती है लेकिन हमारी चुनावी यात्रा कल भी बरकरा रहेगी एक और जिगे से फिर आप से रुखसत होंगे तब तक के लिए आप सभी को शुबरात रहेगे साथ माई को आठवे चरण के चुनाव में अमेठी से राहूल गांधी, स्मृती इरानी कुमार विश्वास, सुल्तानपूर से वरुन गांधी, गोंडा से बेनी प्रसाद वर्मा और सारण से राबडी देवी, हाजीपूर से रामविलास पासवान, हमीरपूर से पार्टी नेता सोमनाद भारती समेच 40 से ज्यादा कारेकरताओं पर आचार साहिता के उलंगन का मामला दर्ज किया गया है, इससे पहले आप कारेकरताओं को शेहर छोड़ने को लेकर, पुलिस और कुमार विश्वास और सोमनाद भारती के बीच जम कर बहत हुई थी पंजाब के होशियार पुर से बीच प्रत्याशी भगवान सिंग चौहान ने बाबा राम देव पर एक विवादास पत बयान दे दिया, चौहान के मुताबिक जो भी राम देव का सिर काट कर लाएगा, उसे एक करोर रुपे इनाम दिया जाएगा हैं सिर्बत के लियावे, उनुन एक करोर रुपे इनाम देता जाएगा